नमस्ते अब से थोड़ी देर पहले अब एक पचास है करीब सवा बारा बजे मैं अपने गाड़ी में खुद ड्राइब करके मेरे वाइफ के साथ मैं अपने स्टूडियो से अपने घर आ रहा था और मैं जब आ रहा था तो मेरे घर से करीब 300-500 मीटर दुड़ी में गंपत् .. कड़म मार्क पर मेरे कार को पैर्लेल एक बायक जा रहे थी और उस बायक में दो लोattend थे पूं मेरी तरफ देख रहे थे सोड़ी देर आगे मैंने देखा कि उन्होंने मुझे ओवर्टेग की एक दो बार मुझे देख कर फिर मुझे ओवर्टेग की और ओवर्टेग करके उन्होँंने रास्ते के बीच में रास्ते को उन्होंने अपने इस बाइक बंढ नो तो मुझे लगा शायद उनकी गाड़ी बाइक में कोई प्रभलेम हैssen मैंने भी और उस समय मैंने अपने मेरे वाइफ ने मेरे सर को नीचे किया मैंने थोड़ा डब किया और तब मैंने देखा कि उनमें से एक ने बहुत बार मेरे गाड़ी की राइट हैं साइड सामने की खिर्की को तोलने की कोशिश की और उसको बहुत मार रहे थे गाड़ी को और एक गा वो तोड़ नहीं पाए और उसके बाद जब मैंने एक्सेलेटर पे अपने पाउं को रखा और थोड़ा और आगे मूप करने की कोशिश की ताकि उनको अवाइड करते हुए मैं आगे जाओ तब उन्होंने अपने हाथ से या अपना कोई बैग वैक था वहां से कोई बॉटल निकालके पूरे गारी पे कोई लिक्विट उन्होंने फेकना शुरू कर दिया तो मुझे पता नहीं था कि क्या है यह तिजाब है कि क्या है कि इंक है तो मैंने सिर्फ अपने गारी के पेडल पर अब एक्सेलेटर पर सोर्च से दबाके मैंने लेट से टर्न करके मैं आगे निकला जब मैं आगे निकला और मैं ये फिर से बता दू कि मेरे गारी की खिर्की को तोड़ने की कोशिश की गई तीन चार बार उन्होंने करीब एक मिनिट तक वो गारी के खिर्की को मारते रहें अगर कोई उसमें इंपक्ट नहीं हुआ और थोड़ी मैंने दूरी पे जब मैं आगे बाइक को छोड़के मैं जब आगे निकला तो मैंने पीछे देखा कि मेरे जो सिक्यूरिटी थे उन्होंने उनको रोका है तो मैं घर पहुचा जल्दी से मैं घर पहुचा राइट टर्न वो भी आये और उन्होंने बोला कि नहीं उनको पकड़ा है और वो कॉंग्रेस के है और फिर जब वो सिक्यूरिटी गार्ट मेरे आये तो उन्होंने बोला कि उनको पकड़ा है उनको पुली स्टेशन ले जा रहे क्वेस्टनिंग के लिए और उन्होंने बोला कि वो तो मैं आज खुलकर खुलकर आज मैं सोनिया गांधी को कहना चाहता हूं कि आप और आपकी सारी परिवार सबसे कायर है डर्पोक है जो आपको लगा कि मुझ पे और मुझ पे और मेरे वाइफ पर आप अटैक कर सकते हैं मुंबाई के बीच साथ में तो करिया आप अटैक पर आपके घोटाले पर पूछूंगा मैं और आपने जो किया है जो आप चुपी साधी हुई आपने पालघर के केस पे जहां पे संतों को मारा गये उस पर भी मैं सवाल उठाऊंगा आप कुछ भी करें और मैं सारे दर्शकों को और एक बात बता दूँ कि आपको सब को प प्रियांका वाडरा और राहुल गांदी मैं अपने स्टूडियो में बैठा हूं आओ मेरे गिरफतारी करो और अगर मैं जब ऑफिस से घर आता हूं घर से आपस आता हूं आप अपने गुंडों को भेज के मेरे पर अटाक करवाना चाहता है करिए मगर एक बात याद रख आओ गिरफतारी करो और अगर मैं जब ऑफिस से घर आता हूं घर से आपस आता हूं आप अपने गुंडों को भेज के मेरे पर अटाक करवाना चाहता है करिए मगर एक बात याद रखिए कि भारत के लोग हमारे साथ हैं हमारे साथ हैं और कर लीजिए आप किसी का कुछ न करेंगे ट्राइ फिर से और मैं फिर से कहना चाहता हूं अगर मेरे पे कोई अटाक हो उसके लिए सिर्फ एक व्यक्ती और एक परिवार जिम्मेदार है वो है वाडरा परिवार और सोनिया गांधी उनको पता है कि पिछले दस सालों से मैंने सवाल उठाए हैं और वो मेरे आवास को दबा नहीं पाए तो करिया आपकी सरकार है आपके गुंडे है आपकी फौज है करिये मुझ पर अटैक मगर फिर भी कहूंगा सोनिया गांधी थोड़ा सोच लीजिए भारत के लोग आपके खिलाफ है आपका परदा फाश हो गया आज आपने मेरे पे अटैक की ह अपने गुंडों को भेजा है और सारे भारत के लोग जान ले कि रिपब्लिक भारत रिपब्लिक नेटवर्क ना डड़ेगा और ना कैर करेगा यह हजारों बार मुझ पर अटैक कर ले देश की जनता हमारे साथ है तन्यवाद